शुरू करते हैं आज की कहानी। तो आज की कहानी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। अचानक इसे ख्याल आया कि वो पहाड़ी पर तो चढ़ ही गया है, क्योंकि ना पहाड़ी के दूसरी तरफ उतरकर कदम आवार इंसानों को वही देख ले। वो पानी में अपना अक्स मुसलसल देखे जा रहा था और बार बार पंजों के बल खड़ा होकर अपने कदमों को लंबा देखने की कोशिश कर रहा था। वो एक बोना था और इसका नाम कामी था। जंगल के करीब ही bono ki बस्ती आबाद थी जिसमें वो रहता था। कामी ना जाने क्यों अपने बौने कद से परेशान था। वो ख़ुद को कदम आवरा देखना चाहता था। इसके बुज़ुर्ग इसे समझाते थे कि कुदरत ने जैसा भी पैदा किया है इसमें राज़ी रहना सीखो और इसकी नाशुक्री कभी ना करो, मगर वो ख़ुद को बुलंद कद का ही देखना चाहता था। बस्ती के करीब ही जंगल के पार एक पहाड़ी थी। इसने अपने बड़ों से सुन रखा था कि पहाड़ी की दूसरी तरफ इनसे लंबे कद वालों की बस्ती है। वो पहाड़ी के इस पार उन कद आवार इंसानों को देखना चाहता था। एक दिन जंगल से एक हाथी भटकता हुआ इनकी बस्ती में आ गया। बोनों बौने इसके पाँव तले दबने के खौफ से छुपने लगे। कामी भी करीब ही एक पहाड़ी पर चढ़ गया और कुछ ही देर की जद्दोजहद के बाद वो पहाड़ी की चोटी पर चढ़ गया। फिर अचानक इसे ख्याल आया कि वो पहाड़ी पर तो चढ़ ही गया है, क्यों ना पहाड़ी के दूसरी तरफ उतर कर आवारा इंसानों को ही देख ले। ये सोचकर वो पहाड़ी के दूसरी तरफ उतरने लगा। नीचे एक मैदान में बहुत बड़ा मेला लगा हुआ था। एक मदारी अपने बंदर और भालू का करतब दिखा रहा था, मगर लोग बंदर और भालू के करतब में दिलचस्पी नहीं ले रहे थे। चुनांचे मदारी की आमदनी कम हो गई थी, इसलिए बड़ा फ़िक्रमंद था। लगता है लोग बंदर और भालू को नाच देख देख कर उकता गए हैं, अब मुझे कुछ और करना पड़ेगा ताकि आमदनी में इजाफा हो। वो मुंह ही मुंह बड़बड़ा रहा था। कामी आहिस्ता आहिस्ता से पहाड़ी से नीचे उतरा। इसे कुछ फासले पर लोगों का हुजूम नज़र आया। वो धीरे धीरे इनके समेत बढ़ने लगा। इसने वहाँ बड़े कद वाले लोग देखे तो आश आश कर उठा। जब इसकी नज़र बंदर और भालू पर गई तो वो इन्हें देखने के लिए आगे बढ़ने लगा। मदारी की नज़र अचानक पहाड़ी की सिमत गई। इसने देखा कि एक बौना इसकी तरफ आ रहा है। कामी मदारी के करीब आया तो मदारी ने सोचा कि क्यों ना बौने को पकड़कर बंदर और भालू की तरह करतब सिखा कर पैसे कमाए। ये सोचकर इसने एक बोरी ली और फ़ौरन कामी के ऊपर डाल दी। कामी अब मदारी की बोरी में कैद हो चुका था और वो इसे उठाकर अपने घर की तरफ चल पड़ा। जबकि कामी बोरी में बंद अपने हाथ पांव चलाने लगा।
घर पहुँचते ही इसने बोरी का मुंह खोला। कामी फ़ौरन बोरी से बाहर निकला। मदारी इसे देखकर खुशी से मुस्कुराते हुए बोला, अब मज़ा आएगा तमाशा देखने का। कौन हो तुम और मुझे यहाँ क्यों ले आए हो? कामी गुस्से से बोला, अब तुम्हें यहीं मेरे पास रहोगे। ये बंदर और भालू तुम्हारे साथी हैं। ये कहते हुए इसने बंदर और भालू के पास ही कामी को बांधा और घर से बाहर चला गया। जब कामी चीखता रह गया। अब चीखने और चिल्लाने से कोई फ़ायदा नहीं। अब तुम हमेशा हमारी तरह इस मदारी के रहम व करम पर रहोगे। बंदर कामी को चीखते हुए देखकर बोला, अरे ऐसे हमारी बोली क्या समझ में आएगी जो तुम इसे बता रहे हो? भालू अपने माथे पर हाथ मारते हुए बोला, नहीं, मुझे आप लोगों की ज़बान आती है। जंगल के करीब रहते हुए हमें जानवरों की बोली समझ में आने लगी है। कामी बोला, अरे वाह, फिर खूब गुजरेगी जब मिल बैठेंगे मजबूर तीन। बंदर ने कलाबाजी खाई, लेकिन तुम अपनी बस्ती छोड़कर यहाँ क्यों आए, जबकि bono ki बस्ती तो अलग आबाद है? दरअसल मैंने सुन रखा था कि यहाँ लंबे कद वाले इंसान रहते हैं। मैं अपने छोटे कद से परेशान था, बस इन्हीं को देखने के शौक़ में यहाँ तक पहुँचा। मगर मुझे क्या मालूम था कि ये लंबे कद वाले अपने मुफाद के खातिर बेबस इंसानों और मासूम जानवरों पर ज़्यादती करते हैं। मेरे दोस्त, छोटे कद से कुछ नहीं होता। इंसान को कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे इसका किरदार बुलंद हो। भालू ने कामी को समझाते हुए कहा, मुझे अपनी बस्ती जाना है, बस तुम मुझे किसी तरह आज़ाद करवाओ। कामी रो रवान सी आवाज़ में बोला, यहाँ से निकलना मुश्किल तो है, लेकिन नामुमकिन नहीं। एक तरीका है यहाँ से निकलने का। बंदर ने राजदारी वाले अंदाज में कहा। वो क्या? कामी ने पूछा। फिर बंदर ने इसे बताना शुरू किया, जिसे सुनकर कामी की आंखें खुशी से चमक उठी। रात गुजर चुकी थी, सूरज तुलू हो चुका था। मदारी ने सबसे पहले बौने को अवाम के सामने अपने किरदार अदा करने से मुतालिक कुछ हिदायत दी और फिर इसकी कमर में रस्सी डालकर बंदर और भालू के साथ मेले की तरफ रवाना हुआ। वहाँ पहुंचकर इसने लोगों की तवज्जो हासिल करने के लिए गडगी बजाना शुरू कर दी। लोगों की तवज्जो हासिल हुई तो इसने कहा शुरू किया, आज पहली बार हमने एक बौने का करतब दिखाएंगे। फिर इसने करतब दिखाना शुरू किया। सबसे पहले इसने लोहे का एक हल्का निकाला। मदारी इसके किनारों पर आग लगाते हुए बोला, सबसे पहले बंदर इस आग में से गुजर कर दिखाएगा। इस बंदर ने चुपके से बौने की बांधी रस्सी को जलती आग से लगाया, जिस जिससे रस्सी धीरे धीरे जलकर टूट गई। रस्सी के टूटते ही बौना फ़ौरन वहाँ से भागा। इससे पहले कि मदारी इसे दोबारा पकड़ता, बौना इसकी पहुँच से दूर भाग गया। बंदर का मंसूबा कामयाब हो गया। कामी आज़ाद होकर पहाड़ी की दूसरी तरफ अपनी बस्ती में उतरने में कामयाब हो गया। इस वाक़ये को गुजरे बहुत दिन हो गए। कामी के ख़यालात बदल चुके थे। अब वो अपने कद को कोसने के बजाय अपनी बस्ती के लोगों की फलाह बहबूद के कामों में लग गया। अब वो अपने अमल और किरदार से कद आवर बनना चाहता था, क्योंकि वो समझ गया था कि इंसानों के छोटे कद से कुछ नहीं होता, इसका किरदार बुलंद होना चाहिए। तो बच्चों, कैसी लगी आज की कहानी? अगर पसंद आई तो चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियो को करें लाइक एंड शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।